गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स मरसुमन यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेज में आपका स्वागत करती हूँ आज हम इस वीडियो में इच्चिंग ये बारे में जानकर प्राप्त करेंगे तो देखें स्टुडेंट्स पहले कई वीडेशी ऐसे लोग थे जो भारत में आये थे और उन्होंने कई किताबें लिखी जिनको पढ़कर हम प्राचिन कालेन भारत के इथियास के बारे में जान सकते हैं और इनी विदेशी यात्रियों में से एक यात्री इच्चिंग भी था ठीक है जिसके बारे में हम इस वीडियो में अध्यन करेंगे तो इच्चिंग कौन था ये किसके ससनकाल में भारत है था इन सभी बातों के बारे में हम जानकरी इस वीडियो में करेंगे तो यदि आप लोगों ने हमारे यूटूब चैनल इंडिया ओल्डेस को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें लाइक करें, सेर करें, बेल आइकन दबाएं ताकि आपको नए नोटिफिकेसर मिलें और आप इत्यास विशे की जानकारी अच्छे से प्राप्त कर सकें तो देखे पढ़ते हैं इच्सिंग कौन था वेनसांग के समान इच्सिंग भी चीनी बोध यात्री था जो उसके वापस लोड़ जाने के बाद भारत की यात्रा पर आया था इसके लोड़ जाने से लोड़ जाने पर वेनसांग के लोड़ जाने पर चैसो इगेतरिया चैसो बहतर इस्वे में जब वह यूवक था अपने 37 बोध सहयोगियों के साथ बोध धरम के अवसेसों को देखने की इच्छा से उसने पास साते विश्वय का भर्मन करने का निच्चे किया बाद में उसके साथ हुने उसका साथ छोड़ दिया तथा वह अकेले कैंटन नगर से जहांज में बैठ कर भारत की यात्रा पर चल पड़ा वह दक्षिन के समूदरी मारक से होकर भारत आया सुमात्रा तथा लंका होते हुए वह तमर लिप्ती पहुँचा जहां तीन वर्षों तक रहे कर उसने संस्कृत का अध्यन किया यहां से उसने विभिन स्थानों की यात्रा की अपनी यात्रा समाप्त कर 634 में इस्वी के लगबग सुमात्रा होता हुआ वह चीन वापस लोट गया वह अपने साथ सूत विने तथा अभीधम गरंथों की लगबग 400 प्रितिया ले गया 700 से 712 इस्वी के मद्दे उसने लगबग 56 गरंथों का चीनी भासा में अनुआद पृस्तुत किया इस्वी का मूल गरंथ चीनी भासा में लिखा गया उसका अनुआद अंग्रेजी भासा में परसित जापानी विद्वान तकुसुने ए रेकार्ड ओफ दे बुधिस्ट रेलिजन नाम से प्रस्तुत किया इसके अधिन से हम साथविस्त आपदी के उतरी भारत के समाज अंस्कृति का ज्यान प्राक्त करते हैं अपने यात्रा विवरन के प्रारम में इस सिंग चीन से भारत तथा उसके पडोसी देशों के यात्रा पर आने वाले 56 बोध यात्रियों का विवरन देता है सुमात्रा का वरनन करते हुए वह हमें बताता है कि इसके किनारे पर एक सम्रद व्यापारी परतिष्ठान तथा धारमिक विहार था यहां से व्यापारी मार लेकर कैंटन को जाते थे वह मार्ग की कठिनाईयों का भी वरनन करता है वह भारतियों की धार्मिक प्रमप्राओं का भी वर्णन करता है उसके अनुसार बोधरम के अनुवई चार संपरदायों जो निम्न लिखी थाएं में बंटावाता वो कौन कौन से हैं बोधरम के चार संपरदाय आर ये महा संगीती आर ये इस्थवीर आर ये मूल सरवास्त वादिन आर ये समतिये ठीक है चार भागों में विबजित थे कौन बोधरम को वो मानता है कि वह चार भागों में विबजित था जो हमने पहले पढ़ा है मगद में पर्तेक संपर्दा उन्नत दसा में था नालंदा का वनन करते हुए इच सिंग लिखता है कि इसके पूर्वे की ओर 40 स्टेज पर गंगा नदी के किनरी स्री गुप्त नामक राजा द्वारा चीनी यात्रियों के लिए बनवाया गया मंदिर इस्तित था वह नालंदा तता विक्रम सिला के विश्व विदयों का भी वर्णन करता है तता हर्स की दान सिलता एम विद्या प्रेम की परसंचा करता है इत्सिंग के विवरंड से हम हर्सकालीन भारतिय धर्म समाज के विशेव में कुछ ग्यान प्राप्त करते हैं किन्तु वेन सांग के विवरंड की भारति उपयोगी नहीं कहा जा सकता ठीक है तो इत्सिंग है वे हर्सके काल में था और इसने भारत की उस समय के भारत की जो भारत ये धरम है समाज है उनके विश्यव में भी जानकारी हम लोगों को दी है और इसी प्रकार से वेन सांग का जो वीवरन है वह भी उप्योगी था वेन सांग हम पहले पढ़ चुके हैं तो बने रहें यूटूब चैनल इंडिया ओल्ड एज पे